मैं भी चौकीदार हूं आंदोलन आज एक बहुत बड़ा जन आंदोलन बन गया है। इसकी शुरुआत, और मैं उसके अभी प्रमाण दूंगा कि कैसे जन आंदोलन बना है, लेकिन प्रधानमंत्री जी को यह क्यों शुरू करना पड़ा? याद करिए चौदह में जब चुनाव हो रहा था तो देश की क्या स्थिति थी। दुनिया में भारत इकोनॉमी में नहीं फ्रेजाइल फाइव था, करप्शन के मामले में भी भारत की हालत बहुत ही खास्ता थी। India has suffered a serious dent in its image of corruption free governance, corruption free polity. उस समय जो हुआ था टू जी, कोलगेट, उसके बाद सबमरीन और बाकी सब घोटाले आपको मालूम है। ऐसे में भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी उस समय चुनाव प्रचार कर रहे थे और उन्होंने अपने सामने अपने ऊपर कुछ पैमाने रखे और कहा कि मैं देश का प्रधान सेवक बनूंगा और चौकीदार बनूंगा। I would become the first servant of India, people of India, and I also become a chowkidar for the people of India. ये दो बातें बहुत समझने की जरूरत है। आज हमें इस बात का बहुत गर्व है कि हर इंडेक्स में भारत की छवि आगे गई है, इकोनॉमी में, गवर्नेंस में, आईटी में, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, प्रॉपर्टी इंडेक्स में भारत आगे बढ़ा है। और मैं उसकी चर्चा नहीं करूंगा, आप सभी जानते हैं, हमने समय समय पर उसको सामने रखा है। ये जन आंदोलन बना है, जब इसको सोशल मीडिया पर शुरू किया था तो ये ग्लोबल ट्रेंड था एक दिन पूरा। थोड़ा मैं आपको आंकड़े देना चाहता हूं, आप चाहें तो नोट कर लें। इसको 20 लाख लोगों ने ट्वीट किया, 20 लाख पीपल ट्वीटेड इट, और इसका जो इंप्रेशंस होता है वो हुआ 1680 करोड़, 680, 1680 करोड़ हैड इट्स इंप्रेशंस। आपको मालूम है लोग देखते हैं और उससे अपने को ऐड करते हैं। 1 करोड़ लोगों ने सोशल मीडिया और नमो ऐप पर प्लेज दिया है कि मैं भी चौकीदार हूं। 1 करोड़ लोगों ने।
और जो वीडियो था उसको ऑल प्लेटफॉर्म पर एक करोड़ लोगों ने देखा। आपको मालूम है it is quite easy to calculate these things on social media. तो फिर मैं इसको रिपीट करूं, 20 लाख लोगों ने ट्वीट किया, इसके इंप्रेशंस थे 1680 करोड़। 1 करोड़ लोग ने सोशल मीडिया और नमो ऐप पर प्लेज किया कि मैं भी चौकीदार हूं, और इसका वीडियो व्यूइंग भी 1 करोड़ लोगों ने किया ऑन वेरियस प्लेटफॉर्म्स। ये एक पूरे दिन वर्ल्ड वाइड ट्रेंड था, मैं भी चौकीदार हूं, I am also a chowkidar, और इंडिया का trend for 2 consecutive days. The point I am trying to highlight is that Main Bhi Chowkidar Hoon has become a big people movement. मैं भी चौकीदार हूं ये एक जन आंदोलन बन गया है, और इसमें डॉक्टर, प्रोफेशनल्स, सीएज, किसान, स्वच्छता कर्मचारी, युवा, महिलाएं सभी जुड़े हैं, और वो सब उनका एसोसिएशन सोशल मीडिया पर अवेलेबल है, तो आप उसको चेक कर सकते हैं। अब मैं देख रहा हूं कि कुछ लोग को इससे परेशानी है। हमें लगा कि आप मोदी जी से नफरत करते हैं, लेकिन आप भी चौकीदार बन जाते तो क्या फर्क पड़ता है। लेकिन उनको परेशानी है। हम समझते हैं कि उनको परेशानी है। जो बेल पर हैं उनको परेशानी है, जिनकी पार्टी, परिवार और संपत्ति कठिनाई में है उनको परेशानी है, और जो खुद और अपने परिवार समेत विभिन्न कानूनी कार्रवाइयां झेल रहे हैं और बेल पर हैं उनको परेशानी है। जिनको छुपाने के लिए बहुत कुछ है वो परेशान है। Those who are on bail are opposing it. Those whose family, their property is under investigation, they are opposing it. Those who are on bail with their entire family are opposing it. And those who have a lot to hide are opposing it.
आज हम इस बात को कहना चाहेंगे कि अगर आपको छुपाने के लिए कुछ नहीं है तो आप भी इस आंदोलन से जुड़ जाइए ना भाई। मैंने अभी करोड़ों की संख्या बताया ना। अब कुछ लोग टिप्पणी कर रहे हैं कि चौकीदार अमीरों के लिए होता है, गरीबों के लिए नहीं। अब उनको कैसा बताया जाए कि जो सत्ता में थे उन्होंने गरीबों का पैसा लाखों करोड़ में लूटा, 12 लाख करोड़, वो आज गरीब, तो चौकीदार की जरूरत किसके लिए है ये बताना जरूरी है। जो सुख सुविधा और विलासिता में पैदा हुए वो इस पर टिप्पणी कर रहे हैं। Those who are born in affluence, those who are born in power, those who are born in abundance are opposing it. लेकिन मित्रों, आज हम देश के लोगों का अभिनंदन करना चाहते हैं कि वो करोड़ों की संख्या में इस आंदोलन के साथ जुड़े हैं मात्र कुछ दिनों में। The BJP would like to compliment and felicitate the people of India who have joined with this great movement of Main Bhi Chowkidar Hoon in crores and given a very extraordinary message to the world that there is this great movement through social media platform and activism whereby common people are giving a pledge that I will also fight for probity and propriety. अगर कोई स्वच्छता कर्मी अच्छा काम कर रहा है तो मैं स्वच्छता की चौकीदारी कर रहा हूं। अगर कोई डॉक्टर ईमानदारी से काम कर रहा है तो स्वास्थ्य के लिए चौकीदार बनने की कोशिश कर रहा है। मैंने देखा कई जगह पूर्व सैनिक लोगों ने भी कहा है तो जो देश की सुरक्षा के लिए लड़ते रहे वो भी चौकीदारी मूवमेंट से अपने को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। नौजवान, युवा, तो ये बहुत ही प्रभावी कार्यक्रम है। इसी को देखते हुए एक आगे कार्यक्रम तय किया गया है। 30 मार्च को प्रधानमंत्री मोदी जी वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से देश के 500 लोकेशंस पर विभिन्न प्रकार के चौकीदारों से बात करेंगे, मतलब जिन्होंने अपने को प्लेज किया है, इसलिए मैं इनको चौकीदार शब्द का प्रयोग किया। The Prime Minister on the 30th of March will interact through video conference at 500 locations in the country with people who have pledged their support to this Main Bhi Chowkidar movement.
उसमें पॉलिटिकल वर्कर्स होंगे, उसमें एनडीए के लीडर्स होंगे, उसमें प्रोफेशनल्स होंगे, उसमें किसान होंगे, उसमें अनुसूचित अनुसूचित जनजाति के हमारे मित्र होंगे, उसमें स्वच्छता कर्मचारी होंगे, उसमें रिटायर्ड सैनिक होंगे, उसमें खिलाड़ी होंगे, उसमें युवा होंगे, उसमें हमारी बहनें और बेटियाँ होंगी। अब आप समझ सकते हैं कि अगर तीन दिन के अंदर करोड़ लोग सोशल मीडिया के माध्यम से इससे जुड़ सकते हैं तो आ, तो एक थोड़ा करेक्शन कर लें, thirty first of March, not thirty of March. मैं दोबारा करेक्ट कर दूँ, 31 मार्च को प्रधानमंत्री जी 500 लोकेशंस पर वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ऐसे लोग जिन्होंने मैं भी चौकीदार मूवमेंट से अपने को जोड़ा है उनसे बातचीत करेंगे, जिसमें एनडीए के लोग रहेंगे, बीजेपी के भी लोग रहेंगे, बाकी पूर्व सैनिक रहेंगे, किसान रहेंगे, अनुसूचित जाति जनजाति और आपके प्रोफेशनल्स, डॉक्टर्स, लॉयर्स, सीएस, अध्यापक, ये सभी रहेंगे। और प्रधानमंत्री स्वयं भी संभवतः दिल्ली से नहीं, फील्ड के किसी लोकेशन से बात करेंगे। तो ये मैं आपको बता रहा था कि हम बहुत बड़ा भी आंदोलन करने जा रहे हैं और हमें पूरा विश्वास है कि जो संकेत तीन दिन में आए हैं तो हम इसको एक बहुत बड़ा जन आंदोलन बना देंगे। और मतलब क्षमा करें, हमने नहीं बनाया है, लोग बना रहे हैं। The people themselves are voluntarily responding to this great movement. और ये एक बहुत बड़ी बात देश में हुई है कि जनता, विभिन्न प्रकार के जुड़े हुए वर्ग के लोग अपने स्वयं की इच्छा से इस आंदोलन में जुड़ रहे हैं। मैं इसलिए कह रहा हूं कि आ, मैंने IT विभाग का दायित्व देखता हूं तो थोड़ा इसको फॉलो करता हूं। किसी आंदोलन के साथ करोड़ों की संख्या में लोग जुटे, ये अपने आप में पहली बार हुआ है। इंडिविजुअल तो लोगों की टैगिंग होती रही है। मित्रों, मुझे एक दूसरी बात कहनी थी, फिर जो आपके सवाल होंगे उसका हम जवाब देंगे। हमारी खिलाफ, हमारे खिलाफ, हमारी सरकार के खिलाफ बार बार ये अथॉरिटेरियन है, ये विरोध की आवाज दबाते हैं, ये कहा जाता है, है ना? याद करिए, कल श्रीमान राहुल गांधी बेंगलोर में स्टार्टअप के लोगों से बात करने गए थे, IT movement जुड़े हुए। वो मेनाता टेक पार्क है, वहाँ उनका कार्यक्रम था। तो वहाँ कुछ टेकी लोगों ने उनका विरोध किया, कुछ सवाल पूछने की कोशिश की।
बाद में उनको गिरफ्तार कर लिया गया और सिर्फ उन्होंने एक ही बात कही थी कि प्रधानमंत्री मोदी जी के प्रति उत्साहवर्धक नारे लगाए थे, बस यही उनका पाप था, अगर मैं पाप कहूं तो उनके अनुसार उनको गिरफ्तार कर दिया गया। राहुल गांधी के दो आचरण को मैं बताना चाहता हूं। याद करिए, ये जेएनयू में टुकड़े गैंग के साथ खड़े थे कुछ वर्ष पहले, जहां लगा था नारा भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशा अल्लाह इंशा अल्लाह। आज तक राहुल गांधी ने यह नहीं कहा है कि मुझसे गलती हो गई, वहां नहीं जाना चाहिए था। और दूसरी ओर अगर टेकी लोग, आईटी प्रोफेशनल्स उनका विरोध करते हैं तो उनको बंद किया जाता है। और हमसे क्या सवाल पूछते हैं रोज वो और उनकी बहन कि बोलने की आजादी छीनी जा रही है और उस वो हम ही बचा सकते हैं, ये कहा जा रहा है ना, रोज टीवी पे सवाल चल रहा है। और उनकी अगुवाई में टेकी लोगों से क्या व्यवहार हो रहा है ये मैंने आपको बता दिया। आज वहां बेंगलोर के अखबारों में विस्तार से छपा है। आज हमारी पार्टी भी वहां प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है। बीजेपी आईटी से जुड़े टेकीज के साथ जो कल व्यवहार हुआ है उसकी भर्त्सना करते हैं। राहुल गांधी, हमें नसीहत देने के बजाय आप सीखें। सवाल पूछने का अधिकार है और कसकर अधिकार है। और वैसे भी कांग्रेस पार्टी के अंदर जो चल रहा है, मैं क्या बोलूं, एक बात कह के मैं अपनी बात समाप्त करूंगा। आज बोलने की आजादी सबसे अधिक कांग्रेस के नेताओं से छीनी गई है। Those who have, who are the real victims of the freedom of speech are the Congress leaders inside the Congress party. जो कांग्रेस का हाल है, जिस तरह से वहां काम चल रहा है, इससे अधिक मुझे कुछ नहीं बोलना है। तो कोई मुंह खोलकर बोलने की स्थिति में नहीं है, भले ही पार्टी गड्ढे से गड्ढे में जाए। Thank you.
Rajiv Ranjan,
No, not the least, not the least. उनके पहले से ही मैंने बताया, चौदह से मोदी जी ने कहा था मैं आपका चौकीदार हूं और आपका प्रधान सेवक हूं। ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन हां, आज हमने इसको एक मास मूवमेंट बनाया, इसीलिए हमने पूरे डेटा आपके सामने दिए। और तीसरी बात, जो खुद बेल पर है उनको परेशानी है, मैंने बताया।
Brajesh Pandey,
Sir, uh, do you think that this Main Bhi Chowkidar was your chai Jibe movement of 2014?
That is your analysis, okay? But the distinction is only this, that Chaiwala Jibe is started by the Congress party. I don't want to give importance to the gentleman who mentioned that in Delhi. Modi ji कहा, yes, I am a born in a Chaiwala family. I have been born in poverty. He never concealed that. He publicly said, I was never born with a silver spoon or a golden spoon. As far as Main Bhi Chowkidar is concerned, it is a positive narration of the emerging identity of India as a corruption-free government and seeking, invoking the people to become a part of that.
Republic, Republic, एक मिनट,
Hmm?
हिंदी में
देखिए, चाय वाला का की चर्चा चौदह में कांग्रेस के नेताओं ने उठाई थी, नाम देने की जरूरत नहीं है। और तब मोदी जी ने कहा, हां, मैं गरीबी में पैदा हुआ हूं, मेरे पिताजी चाय बेचते थे, मैंने भी स्टेशन पर चाय पिलाई है। और उन्होंने बड़े गर्व से कहा कि मैं एक बहुत ही गरीब परिवार में पैदा हुआ हूं, जहां मेरी मां ने कपड़े साफ किए, बर्तन मांजे हैं। इसको छुपाया नहीं उन्होंने। मैं भी चौकीदार हूं, ये एक मूवमेंट है जिसे मोदी जी ने कहा था कि पूरे देश में ईमानदारी का एक आंदोलन चले और जन आंदोलन बने, और इसमें देश की जनता ने करोड़ों में सहयोग किया, जो मैंने आपको बताया।
आप रिपब्लिक।
सर, रिपब्लिक भारत ने आज स्टिंग किया जिसमें उपेंद्र कुशवाहा और कांग्रेस के सांसदों ने पॉलिटिकल फंड के बदले पॉलिटिकल फेवर पर बात कही है।
अब इस विषय, अब इस, इस, इस विषय पर एग्जामिन करके बाकी प्रवक्ता उत्तर देंगे।
देवेंद्र परासर,
सर, प्रियंका गांधी आज एक संकल्प पूजा में गई थी जो राहुल गांधी को पीएम बनाने के लिए दो हज़ार चौदह से ही वो पूजा पाठ चल रहा है और आज प्रियंका गांधी उसमें शिरकत कर रही है कि राहुल गांधी पीएम बने।
अब मैं कौन पूजा पाठ कहां करता है इस पर मुझे कुछ नहीं बोलना है। मैं एक ही बात कहूंगा कि देश की जनता ने यह तय किया हुआ है कि नरेंद्र मोदी को दोबारा प्रधानमंत्री बनाना है।
Sir, uh, there is continuous meeting going on in national capital when we talk about alliance in Aam Aadmi Party and Congress. Today in the morning, Rahul Gandhi met with Sharad Pawar and now Sharad Pawar is meeting uh, Sitaram Yechury. How did you see all these movements?
Uh, in politics during elections, the traffic is very heavy, okay? Therefore, I, we, we can't have any problem there. But one thing remember, there is a basic distinction as far as our approach to alliance and coalition is concerned.
Liz,
Today, today, all our alliances are in shape, from Northeast to Bihar to Maharashtra to Tamil Nadu. And don't ask further question, please.
So they are all meeting to stop.
Liz Matthew, Liz Matthew.
I'm explaining that. And see what is happening there is for you to see. Thank you.
Sir, after the virtual when is the real campaign starting? When is PM going to address? Uh,
Uh, I, I would only tell you, PM's campaign details will be explained to you properly. That's all I can tell you. Wait for that. Ah.
Sir, uh, one thing is that, you know, when uh, the entire narrative started, you know, there was talk of.
BJP versus the Gathbandhan, but that is not shaping, shaping up, especially you know in UP and uh, Bihar. So what do you make of this? You know, because the, uh, the, the Congress is not able to get any alliance partners.
देखिए, इसके बारे में हम विस्तार से टिप्पणी करेंगे। खेल अभी बाकी है, खेल चलने दीजिए।
सुदर्शन न्यूज,
सर, मेरा वही सवाल था कि आप बिहार में आप लोगों ने गठबंधन कर लिया, लेकिन अब तक आपके विरोधी एक साथ नहीं, एक मंच पे नहीं आ पाए।
अपने विरोधियों को गठबंधन की नसीहत देना हमारा काम नहीं है।
टीवी नाइन।
मैंने इतना ही कहा, खेल अभी बाकी है।
सर, यशवंत सिन्हा जी ने ट्वीट करके राहुल गांधी को एडवाइस किया है कि बिहार, झारखंड, दिल्ली, अन्य राज्यों में जल्दी से जल्दी अलायंस करें अगर उन्हें सत्ता में आना है तो।
इसका एकमात्र संकेत यही है कि राहुल गांधी के वर्तमान सलाहकारों के प्रति असंतोष का भाव है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। चलिए।